तेजसी आदब के आरोप पर जेडियू के राश्टी कारेकारी अध्यक्ष संजय जहा ने कहा है कि ये बात तेजसी आदब को नहीं बोलनी चाहिए ये बहुत नीजे दरजे की बात है वो पुरुप मुख्यमंती रह चुके हैं निता पर जिपक्ष हैं उन्होंने कहा कि सत्ता पक्ष और विपक्ष सभी को नितीश कुमार ने सम्मान से देखा है विपक्ष के नेता है नितीश कुमार जी का पूरा पॉलिटिकल लाइफ है उन्होंने कभी विपक्ष विपक्ष जो रहा हो सब को समान से देखा है और इस तरह की राज़नीत नो आज तक किये हैं हमको लगता है कभी आज तक तो यह सब बात आई नहीं इस लेवल पर जाकर पॉलिटिक्स कर रहे हैं उसी पर मैंने कहा कि मिठला में इस बात तो बताया आपको चुनाओ आगे आती सब गोस्ना करेंगे बेगुसराय के सांसत और किंद्री मंत्री गिरराज सिंग ने तेजसी आदप के आरोप पर का कि आज तेजसी आदप मुख्य मंत्री पर स्पेशल ब्रांच और CID से जासुसी करवाने का आरोप लगा रहे हैं लेकिन उन्हें इतना समझ नहीं है कि जिस वक्त उनके पिताजी का शासंकाल था तो सिर्फ हत्या, लूट और भ्रस्टाचार की सरकार चल रही थी ऐसा कोई भी काम नहीं था जो उस वक्त नहीं हो रहा था आज लाया था ये तो वो कह नहीं सकेंगे, वो कह नहीं सकेंगे कि मेरे समय घोटाला ही घोटाला होता था वो कहने ही सकेंगे, मेरे समय रोजगार था फिरवती का, वो अपने पिताजी के विरासत पर हैं और उनको कहने के लिए नितीज कुमार तो आज तक अपने बेटे को कभी राजनीत में नहीं किसे, पड़िवार बात का उनके उपर आरोप नहीं लगा, इसलिए नितीज कुमा पर के उपर और क्या पढ़ार हैं? पर आपको दिखा रहे हैं, बताया जा रहा है कि 10 और 7 किलो के दो बं थे, आलाकि समय रहते, CRPF की टीम ने इससे बरामत कर डिफ्यूज कर दिया है। फ्लड फाइटिंग का काम तेज गती से नहीं किया जा रहा है। गंगा नदी अपने आगोश में घरों को ले रही है और जमीन को भी काफी तेजी से कटाव हो रहा है। कटाव से गरामिनों में दहशत का माहौल बनावा है, गाउवालों को डर है, कहीं पूरा गाउँ ही गंगा नदी में समाना जाए और गाउँ का अस्तितो ही खत्मिया हो जाए।